हेलो दोस्तों, my youtube channel medicoadda पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आप सबको पता है कि जो जी मेंस एग्ज़ाम डेट है वो अनाउंस हो चुकी है और जो कि एक साल में चार बार होने वाली है, फरवरी, मार्च, अप्रैल एंड मई में। तो हमारे माइंड में सबसे बड़ा डाउट ये है कि जो neet 2021 का एग्ज़ाम है वो कब होगा, क्या वो मई में होगा या फिर वो आगे डिले होगा, एंड जो ये एक साल में कितनी बार होने वाला है, एक बार होने वाला है, दो बार होने वाला है, तीन बार होने वाला है, और ऑफलाइन होगा या फिर ऑनलाइन होगा, और इसका जो syllabus है वो कम होगा या फिर नहीं। तो इन सब के बारे में आज इस video में हम बात करने वाला है, इसलिए ये video इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक देखें। ओके गाइस, स्टार्ट करते हैं video को बिना देर किए। तो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं कि जो एग्ज़ाम है वो मई में होगा या फिर नहीं होगा। तो आपको जबकि पता है कि जो जी मेंस एग्ज़ाम है वो फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई में हो सकता है, तो फिर neet 2021 का एग्ज़ाम मई में क्यों नहीं हो सकता? तो इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट तो अभी तक नहीं हुआ, लेकिन इसका ज़्यादा जो चांस है वो मई में ही, आगे ये डिले नहीं किया जाएगा। तो आपको जो तैयारी करनी है वो यानी कि मई के हिसाब से ही करनी है। अगर मान लो डिले नहीं होता तो भी अच्छी बात है, अगर हो गया डिले तो और ज़्यादा अच्छी बात है। तो आपको जो तैयारी है वो मई के हिसाब से करनी है, क्योंकि अभी तक यही है कि मई में ही होगा, क्योंकि जब का जी मेंस का एग्ज़ाम है वो मई में हो सकता है, तो फिर neet 2021 का एग्ज़ाम का एग्ज़ाम जो है वो मई में क्यों नहीं हो सकता। तो जो आपको तैयारी करनी है वो मई के हिसाब से करनी है। दूसरा क्वेश्चन ये कि एक साल में एक बार होगा या दो बार होगा। अभी तक तो यही लग रहा है कि एक साल में एक ही बार होगा, लेकिन आगे अगर इसका कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट होता है कि ये दो बार होगा तो उसको, उसका अपडेट जो है हमारे चैनल पर सबसे पहले आपको मिल जाएगा। और तीसरी बात है, इसका syllabus reduce होगा या फिर नहीं होगा। तो देखो, जब जी मेंस का syllabus यानी कि रिड्यूस नहीं हुआ तो फिर नोट दो, neet 2021 का भी syllabus जो है वो रिड्यूस नहीं होगा। तो आपको जो है पूरे syllabus की तैयारी करनी है और यानी कि मई के लिए आपको यानी कि स्टडी करनी है। तो गाइस, आप स्टडी पर फोकस करना। जब भी इसका कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट एग्ज़ाम को ले, एग्ज़ाम डेट को लेकर या फिर syllabus reduce को लेकर कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट होता है तो उसका अपडेट हमारे चैनल पर आपको सबसे पहले मिल जाएगा। इसलिए यदि हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें। और यदि guys video अच्छा लगे तो video को लाइक करना एंड ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास शेयर करना। तो हमारा कहना यही है कि आपको अच्छे से स्टडी करना और मई के लिए आपको तैयार रहना, ताकि जब भी अगर मान लो मई में एग्ज़ाम नहीं होता, आगे डिले होता है तो भी अच्छी बात है। अगर मई में एग्ज़ाम होता है तो आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी अगर अभी आप स्टडी नहीं करोगे तो, क्योंकि पिछले साल भी ऐसा हुआ था कि एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होगा, फिर पोस्टपोन्ड नहीं हुआ, फिर सितंबर में एग्ज़ाम हुआ, फिर बाद में पता लगा कि तैयारी कर लेते तो अच्छा हो जाता है। तो आपको जो है वो मई के हिसाब से तैयारी कर, क्योंकि ऐसे video आपको मिलते रहेंगे कि exam date यानी कि पोस्टपोन्ड हो गई है, syllabus जो है वो रिड्यूस हो गया है। जब भी आपको ऑफिशियल अनाउंसमेंट होगा ऐसा कुछ तो उसका अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। इसके आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको केवल अपनी स्टडी पर फोकस करना है। और यदि इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ पर भी मैसेज कर सकते हैं। एंड my जो telegram channel है उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अगर आप वहाँ पर भी आपका सॉल्यूशन नहीं होता प्रॉब्लम का तो आप मुझे यानी कि पर्सनल कांटेक्ट कर सकते हैं, आपकी मैं पूरी सहायता करूँगा। ओके गाइस, तो आज के video में यहाँ तक ही था, आगे बात करेंगे। Okay, thank you and good bye, मिलते हैं नेक्स्ट video में।